हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं हरीश शर्मा Building Sanchalan चैनल से एक बार फिर आपके साथ। बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स आपका मेरे चैनल में। फ्रेंड्स, Bathroom टॉयलेट्स जो होती हैं इंडियन कल्चर्स में और जो नॉर्मली हमारे जो सोसाइटी रहती हैं या हाई राइज बिल्डिंग रहती हैं, हाई राइज बिल्डिंग में कॉमन Toilet बाथरूम्स होती हैं जिनमें सब कुछ एक साथ होता है, यूरिनल वगैरह। तो नॉर्मली कितने पॉइंट होते हैं और कहाँ किसकी height पे, कितनी height पे कौन सा पॉइंट होना चाहिए नॉर्मली, मैं अक्सर प्लम्बर्स से पूछता हूँ या प्लम्बर्स अक्सर मेरे से पूछते हैं कि सर ये कितनी height पे, ये कैसे लगता है। हम क्या करते हैं, मेंटेन करते हैं, लेकिन हम लोगों को ये नहीं पता होता कि नॉर्मली height उसकी क्या होती है। आज मैं वही सब बताने वाला हूँ, कितने पॉइंट होते हैं और कितनी कितनी height पर होते हैं, कौन सा पाइप यूज किया जाता है, कैसे कहाँ होता है। फ्रेंड्स, आज मैं उन सभी के बारे में बात करने वाला हूँ। आइए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने टाइम बचाने के लिए कुछ लिखा हुआ है, bathroom points and heights. Actually अगर मैं साथ साथ लिखता हूँ तो बहुत टाइम लगता है, इसलिए मैं उनको बताने वाला हूँ। फ्रेंड्स देखिए, जब हम एक एक करके बात करते हैं, जैसे सबसे पहले Bathroom में होता है मिक्सचर पॉइंट और टैप्स। जितने भी टैप्स लगे होते हैं या मिक्सचर पॉइंट लगा होता है, उनकी height फ्रेंड जो नॉर्मली होती है तीन से सवा तीन फीट होती है, तीन फीट से सवा तीन फीट के बीच होती है। ठीक है फ्रेंड, इससे ज़्यादा नहीं होती, इससे कम भी नहीं होती। Next W C. Friends W C हम अक्सर डब्ल्यू सी बोलते हैं, लेकिन इसको बोलते क्या है नॉर्मली, डब्ल्यू सी की फुल फॉर्म क्या है मैं वो आपको बताता हूँ। डब्ल्यू सी को कहते हैं water closet, water closet, C L O S E T. Friends, इसकी जो height होती है डब्ल्यू सी की, जो इंग्लिश वाली होती है, इंडियन तो आप जानते हैं उसकी height नहीं होती है, डब्ल्यू सी की होती है सत्रह इंच से उन्नीस इंच। फ्रेंड्स नॉर्मली हमारे यहाँ सोलह से सत्रह इंच लगती है, लेकिन जो वेस्टर्न कंट्री हैं उनमें उन्नीस इंच तक लगाते हैं वो लोग। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट मैं बात करता हूँ, तीसरा पॉइंट है health faucet point. Health faucet point आप जानते हो जो डब्ल्यूसी के साथ में लगा रहता है और जिसे हम अपना यूज करते हैं फ्रेश होने के बाद। तो हेल्थ फसेट का जो पॉइंट होता है फ्रेंड्स, ये होता है एक से डेढ़ फीट पे, एक से डेढ़ फीट height पर। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट है सिस्टर्न पॉइंट। सिस्टर्न पॉइंट देखिए फ्रेंड्स, सिस्टर्न पॉइंट का क्या होता है, जो इंग्लिश Toilet रहती है उनमें डब्ल्यूसी अटैच भी, डब्ल्यूसी में ही अटैच आती है सिस्टर्न। कहीं कहीं हम सिस्टर्न अलग से भी लगाते हैं, लेकिन सिस्टर्न का वाटर पॉइंट तो हमें देना पड़ता है। तो सिस्टर्न का जो वाटर पॉइंट होता है फ्रेंड्स, वो होता है दो से ढाई फीट पे, दो से ढाई फीट के बीच में होगा। ठीक है फ्रेंड्स, सिस्टर्न का जो पॉइंट पानी का होगा दो फीट से ऊपर और ढाई फीट के भीतर भीतर रहेगा, दो रहे, सवा दो रहे, ढाई रहे, इतना रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट आता है गीजर पॉइंट। गीजर पॉइंट भी Bathroom में होता है, आप लोग जानते हैं। गीजर का पॉइंट जो फ्रेंड रहता है वो छह से ऊपर और सात से नीचे नीचे, छह से सात फीट रहता है, सिक्स से सेवन फीट। ठीक, फिर friends six number, six number आता है सावर। सावर की जो height रहती है वो छह से साढ़े छह रहती है, छह फीट। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट वॉश बेसिन की बात करते हैं। सातवां पॉइंट है wash basin. Wash basin bathroom में लगा हुआ होता है। वॉश बेसिन की जो height रखते हैं वो वॉश बेसिन की जो नॉर्मल height, स्टैंडर्ड height है तीन फीट, ठीक है फ्रेंड्स, वॉश बेसिन तीन फीट से नीचे भी नहीं होता ज़्यादा और तीन फीट से ऊपर भी नहीं होता, लेकिन एग्जैक्ट है उसकी तीन फुट वॉश बेसिन बहुत अच्छा होता है, स्टैंडर्ड height है उसकी। ठीक फ्रेंड्स, अब मैं बात करता हूँ इंडियंस ये जो सोसाइटी होती है उसमें यूरिनल नहीं होते, लेकिन जो हाई हाई राइज बिल्डिंग या कंडोमिनियम होती हैं उनमें जो कॉमन Bathroom होता है वहाँ पे यूरिनल लगे होते हैं। तो मैं यूरिनल की भी बात कर लेता हूँ। इसमें यूरिनल की जो height है स्टैंडर्ड वो 24 से 26 इंच है, ना उससे कम ना उससे ज़्यादा। 24 इंच से 26 इंच के बीच में होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, यूरिनल का वेस्ट पॉइंट, अब ये तो यूरिनल की height है जहां हम यूरिन यूरिन के लिए जाते हैं, लेकिन जो यूरिनल का वेस्ट पाइप नीचे जाता है उसकी जो height रहती है जो हम पानी के लिए छोड़ते हैं वेस्ट के लिए, वो 20 से 22 इंच होती है फ्रेंड्स। ठीक है, नेक्स्ट आता है मिरर। मिरर और सोप डिश, ये दोनों भी बाथरूम्स में लगी हुई होती हैं। तो मिरर की जो height रहती है फ्रेंड्स, जो बड़ा मिरर लगा रहता है, आप जानते हो काफी बड़े बड़े तीन तीन चार चार फीट के जो मिरर रहते हैं, तो उस मिरर का जो बेस पॉइंट रहता है वो चार फीट रहता है, और अगर मिरर छोटा है तो साढ़े चार फीट, जो उसका बेस पॉइंट है वो साढ़े चार फीट होगा। लेकिन जो सोप डिश है, सोप डिश को फ्रेंड चार से पांच फीट के बीच में कहीं भी लगाया जा सकता है। मैं सोप डिश की बात करता हूं, चार फीट से पांच फीट के बीच में कहीं भी लगाया जा सकता है। नेक्स्ट होता है टावर रेल। Bathroom में टावर रेल लगी होती है। टावर रेल फ्रेंड उसको कहते हैं जो टावर तौलिया टांगने के लिए रेल लगी रहती है, यानी एक उस पर डंडा सा रखा रहता है, उसको कहते हैं टावल रेल। टावल रेल की जो height होती है फ्रेंड पांच फीट होती है, स्टैंडर्ड है ये पांच feet. Friends toilet roll, toilet roll WC के बगल में लगा रहता है, और Toilet रेल की जो height होती है Toilet रोल की, वो होती है एक से डेढ़ फीट। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट थर्टीन पॉइंट सबसे ज़्यादा बड़ा होता है, जब सारी Toilet Bathroom बन जाती है तो उसमें एक ड्रेन पॉइंट होता है, जो सारा पानी है जब हम, हम उसकी धुलाई करते हैं या हम सफाई करते हैं तो उससे पानी निकल के जाएगा। और ड्रेन पॉइंट पॉइंट आपने देखा होगा ये सबसे नीचे होता है। अक्सर इसको क्या है डब्ल्यूसी के साइड में ले लेते हैं, जिससे ये जल्दी दिखता नहीं है, नॉर्मली एकदम दिखे ना हमें। और कहीं कहीं ये साइडों में भी होता है ड्रेन पॉइंट। ये ड्रेन पॉइंट मस्ट है जो सारी धुलाई में या वॉश बेसिन में जाता है। फ्रेंड नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसमें लगने वाले पाइप की। फ्रेंड दो प्रकार के पाइप इसमें यूज होते हैं, सीपीवीसी, यूपीवीसी। मैं पहले आपको बताता हूं कि सीपीवीसी कहाँ यूज होता है और यूपीवीसी कहाँ होता है। देखिए फ्रेश वाटर के लिए जो फ्रेश वाटर या वॉश बेसिन में आए या मुंह धोने के लिए या नहाने के लिए शावर में जाए, फ्रेश वाटर की जितनी भी लाइन होती है वो सीपीवीसी की होती है। ठीक है फ्रेंड्स, सीपीवीसी और 6 से 10 केजी के बीच में, चार मिनिमम रखते हैं, चार से 10 केजी के बीच में रखते हैं। कहीं height ज़्यादा है तो 6 केजी, नहीं तो 4 केजी प्रेशर की। ठीक है फ्रेंड्स, डब्ल्यूसी ड्रेन और स्टॉर्म के लिए, स्टॉर्म मीन्स जो बारिश में या बरसात का पानी आता है उसमें हम यूज करते हैं यूपीवीसी की लाइन। फ्रेंड्स पहले यूपीवीसी का पाइप आता था उसमें थ्रेड करती थी, लेकिन अभी हसिंग पुशिंग वाले आना लगा है, उसमें सॉल्यूशन लगा के हम कर देते थे और पीवीसी और सीपीवीसी ईजी हो गया है प्लम्बिंग का काम।
ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट मैं बात करता हूँ इसमें जो फ्रेश वाटर और ये जो पानी हम यूज करते हैं, जो मेन पाइप रहता है Toilet के अंदर, जो मेन पाइप उसमें जो वाटर सप्लाई की इन आती है, वो मेन पाइप रहता है फ्रेंड्स पौन इंच का, और जो उससे ब्रांच जाती है वो होती है हाफ इंच की, यानी लगभग 12 एम एम और ये 20 एम एम। ठीक है फ्रेंड्स, और जो ड्रेन लाइंस होती हैं वो 3 से 4 इंच, मेन लाइन 4 इंच की होती है और जो वहाँ से निकलती है ड्रेन से वो 3 इंच की भी डाल देते हैं। लेकिन जो कंडोमिनियम, जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं, जो कॉमन Bathroom या जो बड़ी बड़ी सोसाइटी हैं, उनमें 4 इंच की यूपीवीसी डाला जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अच्छा एक इसमें हम शेड्यूल 40 का भी सीपीवीसी के साथ साथ कहीं कहीं यूज करते हैं, लेकिन जो हमें सीवर लाइन डाली होती है, सीवर लाइन में फ्रेंड्स अलग पाइप यूज होता है, जिसको हम पी एन फोर करके आता है वो पाइप डाला जाता है, या पहले जो है कास्ट आयरन का डाला जाता था, वो आप जानते होंगे, उनके बाद में हम कभी बाद में बात करेंगे। फ्रेंड्स कुल मिला के एक Bathroom में 13 पॉइंट होते हैं, ठीक है, और इस तरीके से पाइप लगती है। तो मैं समझता हूं कि आपको कहीं भी कोई पूछता है या हमें को बताने में इसमें दिक्कत नहीं आएगी कितने फीट पे क्या चीज़ होता है। आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद फ्रेंड्स।